हाई गाइज आपके लिए हम लेकी आए हैं यह ओलन सॉक्स जो यह अंगूठे वाला है और यह सेंडिल हो या स्लीपर्स यह हम चाहे जिस पर पहने बहुत ही आराम दे रहता है सर्दियों में काफी उन की बनी होने के वज़े से गरम भी रहती है और यह पहनने में बहुत आस था निम्स को तो हिस देखिंए है यह कुछ इस तरह की सॉक्स है चाहिओ वच्छहें की बुनाई की अगोज की अगहीं कि कईचंगे दे ब्हुनते हैं पैको चलिए यह natural करते हैं कैसे हम बना है यह देखिए इसमें कुछ ईसलक्रेवलनें डालें यह 45 फंदा है यह लगभग हम 8 या 9 नमबर के साइज का बनाएंगे उनको यह काफी आसानी से आजाएगा अगर आपके पैर काफी चोड़े हैं तो आप इसमें कुछ फंदे आप बढ़ा सकते हैं अपने हिसाब से मैं नर्मल इसी सॉक्स का ही बनाने वाली हूं इसके लिए म हम बनना स्टार्ट करेंगे इसके लिए हमें यह हमने जो है लगभग 10 फंदे हम इधर से उल्टा बनेंगे 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 यह हो गए हमारे 10 फंदे अब हम उन को पीछी के तरफ ले जाएंगे और बाकी की सलाहिया हम सीधा बनेंगे अब यह लाष्ट के हमारे बचे 10 फंदे जिस तरह हमने स्टार्टिं में 10 फंदे उल्टा बना था और बाकी हमने सारी सलाहियां बाकी की फंदे हमने सीधा बना अब हम यह आगए हम उन को फिर आगे की तरफ लाएंगे और ये हमारे जो दस फंदे हैं इसको हम उल्टा बुनेंगे दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो ये लाश्ट का जो फंदा बचेगा इसको हम सीधा बुन लेंगे ताकि इस साइड से हमारे हो अब हम आगे अपनी उल्टी सलाई पर तो इधर हमें पहला फंदा हम उतार लेंगे इसको हमें बिनना नहीं है इसके बाद हम बाकी की सलाई हम ये पूरी रो जो है हम उल्टी ही भुनेंगे उल्टी सलाई तो इसलिए हमें पूरी सलाई अपनी जो है अब last का तो फंदा है इसको मून आगे करके इसको हम सीधा फंदा बुनेंगे यह देखए इस तरह की चोटी बन रेखेंगे , अब हम सीधे फंदे के तरफ आगाए इंए कि फिर पहला फंदा उतारेंगे, बाकी के जो फंदे हैं, दस फंदे उसको हम उल्टा बुनेंगे, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ये 10 फंदे हमने बुन लिये, और हम पूल को अपनी पीछे ले जाएंगे, बाकी की सलाई हम सीधा बुनेंगे, और फिल लाश्ट के दस फंदे हम उल्टे बुनेंगे, इस तरह हमें ये देखिए, हमें ये पूरी जो है, यहां से लेकर हमें, पुरा यहां तक हमें ऐसे ही बुनाई करनी है, ये लगभग हम 66 फंदे हम बुनेंगे, और ये रो हमारी 33 बनेगी, ये उल्टी वाली रो जो है, ये 33 बनेगी, बाकी ये पूरी जो है, ये 66 बुनाई हम ऐसे ही, इस तरह हम ये बुन रहे हैं, दस फंदा इधर दस फंदा इधर बाकी का सीधा और इधर की पूरी रो उल्टी इसी तरह हमें ये 66 लाइन हमें बुनाई करनी है थीज़ देखिए ये हमारी 50 सलाईया जो है ये पूरी हुई है और अब हमें 16 लाइन और भी — नहीं है यानि हमें 66 करना है तो अब इसके आगे फिर हम बस वैसे ही बिनेंगे दस फंदे हमारे इधर उल्टे इस सलाई दस फंदे इधर के तरफ बाकी के जो फंदे हैं वो हम सीधी गुन रहे हैं यह देखिए यह हमारा जो है 66 फंद लाइने जो है हमारी सलाईयां कम्प्लीट हो गई है अब यहां से हम इसको अंगूठे में और बाकी उगलियों में इसको अंगूठा यहां से हम बनाएंगे जैसे यह एक सॉक्स मैंने पहले तयार कर लिया है तो इसमें यह हमारा अंगूठा इस साइड है तो अब हमने जो हैं अंगूठा यह देखिए यह हमनी अपनी तो अब हमने एक साइड हमारा अंगुठा आएगा तो अब दूसरे अंगुठा हमारा इस साइड आएगा तो जब हम पहले का जो एक जोड़ी का बनाएंगे वह हम तो हमारा लेफ्ट साइड घटा आये गाम को इस बार इसको मैंने राइट साइड Fresco इसको टिवाइट किया था मैंधस को लेफ्ट साइड से छलिए बनाते हैं इसके लिए हमें इसके लिए अब हमें सारी सलाइयां जो भी हम बुनेंगे वो सिर्फ सीधी सीधी ही सलाइयां बुनेंगे अब हम इधर से यह सारी जो रो है वो सिधी ही बुनेंगे यहां से जो है हम पहला फंदा पहला फंदा मुतार लेंगे इसलिए पैना फंदा हम उतारेंगे दूसरा फंदा हम फंदे को आगए यहां से हम बीस फंदे जो हैं अंगूठे के लिए निकाल रहे हैं दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अट्रा, बीस यह बीस फंदे हम अंगूठे के लिए निकालेंगे यह मेरी फाइप प्लाई की उल है और मैंने इसे नौ नंबर की सलाई से मैंने बिना हैं अगर आपकी उल पतली है अगर आपके वो लिसे भी मोटी है तो आप जो है बीस की जगह आप सत्रा फंदे ले सकते हैं यह ले सकते हैं अब यहाँ से जो है हम इसी जगह से हम फंदे को यहां से हमने बाट दिया और यह 20 फंदा बुना अब इसी को ही हम यहां से बुनेंगे इस फंदे को हम नहीं बुनेंगे यह हमारे 25 फंदे हैं इसको हम अब ही नहीं बुनेंगे इसके लिए इधर से हमें उल्टी सलाईयां बिन्नी हैं यह हमारे 20 फंदे हैं इस 20 फंदों को हमें इधर से हम उल्टी सलाई पूरी उल्टी सलाई भी बुनेंगे अब यह हम सीधी तरफ आ गए सीधी सलाई की तरफ यहां से सिर्फ 20 फंदे ही हमें बिन्ने हैं यह फंदा हमें अभी नहीं बुनना है यह देखे गाई यह फंदा हमारा यहां से लिवाइड हो गया है एक लाइन में और बिनकर दिखाती हूं इस तरह हमें अब यह इस तरह हमारे फंदे यहां से सिर्फ हम इतने ही कि हमने 20 फंदे निकाल ले हैं इसी को हम बुनेंगे यह 20 फंदे जो गाईज हमारे हैं इसको हम 18 सलाईया इसको हम बुनेंगे 18 सलाईया बुनने के बाद इसको हम बंद कर देंगे फिर हम इस वाले हिस्से को भी 18 सलाई हम बुनेंगे अब यह देखिए यह हमारा इधर कर जो हमें फंदा उठाया था यह हमारा पूरा हो गया है यह हमारी बाद की बचे फंदे हैं अब इसको हम फंदे को बंद कर देंगे यहां से कि यह हमारी उल्टी साइड है जैसे उंगली के हिसाब से हमारी उंगली ज्यादा लंबी है तो हम लगवग 20-21 लाइन बिन लें अगर जादी अंग उठा हमारा तो हम 17-18 लाइन ही बिन सकते हैं उल के ऊपर ही होता है कोई उल काफी मोटी है या पतली है अगर पतली है तो हमने तो आँ इसको फंदे कोछल हमें बंद करना है तो यह दो फंदे हम साथ में लेकर की भी मम लींगेंगी है और प्र dobrativa करना है कि इस तरह मैं अपनि फंदे बंद कर गया है कि अ यह हमने अपनी अंगूठे कज्ड है यह बंस और बें कर दिये अब से अब इसको हम कि धागा लगा कर अपना ऑफ मैं जाइज यहां से उन लगाकर और यहां से इसको भी हम just this लाइया हमने इधर बनी इस लाइया हम इस साइड भी बुझेंगे और उतनी सलयां पोरी हो जाने बाद हम इसको भी बन कर देंगे यह हमें सीधी साइट की सीधी सलाई और उल्टे साइट हमें उल्टे सलाई बुननी है पूरी रोहने सिफ सीधा बुनना है क्योंकि यह हमारा यहां से जब हम अम उल्टा डिवाइट करते हैं यहिं रहे अ कि यहीं से जो हम उल्टी रहते अ प्रपी इस तरह हम पूरी सीधित हैं थाउफ आप और इल्ट्राइम पर हमें उल्टापंदा बुनके विखुल अंगुठे में वीन है उतनी लाइने रिंधर में है यह कि ऄ देखिया हमारेव कि इनल भी अ और यह हमारा अंगुठे का साईड है और यह हमारा ना कि वностью हूं लेकिन जब दूसरी जोड़ी बनाए तो इस साइड मुठे के लिए चोड़ेंगे और इस साइड उगलीयों के लिए और यह हमारा देखिए इस साइड में सीधा यहां से सीधा सीधा है बुनाई और इस साइड मारी पूर्य उल्डी है अब हमको इसको को बताते हैं कैसे हैं हमको भाग है हमारा ये सीधा और रहेगा और इसको हमें यह हमारा उठा तो अब हमें जो है इसकी सलाई यहां से लेकर और यहां तक सिर्फ यहां तक हम इस लाई करनी है उसके बाद इस वाले हिस्से का यह हमारा चौड़ा हिस्सा है इसको फिर हम इधर से फोल्ड करेंगे इस साइट फिर इसको हमें यहां से लाते हुए फिर इसको यही तक जहां तक हमारा यह खुला है यहां से इस्टिच करते हुए फिर हमें इस जगह तक आना है चलिए इसको हम करते हैं कर दया इस तरह हम अधbean हमली है अधाक कर लेंगे में हें है जो हमारी जो ओल वाली उसली है कि सुझा थी है अधी से हम ृसी की स्लाइप करेंगे आप जब भी लें तो मैटी की सुझ कह यह कर लें इससे आपके स्वेटर्स काफी अच्छे सिल जाते हैं यह मैटी की सुई है इसी तरह हमें यहां से लेकर और यहां तक हमें सिलना है यह देखिए हमने इसकी सलाई यहां से लेकर यहां था और इधर से लेकर इसकी सलाई यहां चक कर दी अब यह हमारे अब हम इसके पीछे की साइड पहुँचे तो पीछे की साइड भी अब हमें बस यहां से पकड़ना है इसको यह चीज पीछे का हिस्सा हो गया अब हमें यहां से लेकर इसको यहां तब बंद कर देना है अब यह हमारी पीछे की साइड भी से ले गई देखे गए यह कुछ इस तरह आएगा देखने में तो अब इसको हम पलटने वाले हैं इस तरह हम इसको पलट देंगे यहां से इसको हम सभी कर लेंगे थोड़ा सा और जो हमारी यह साइड है यह साइड इसको हम थोड़ा सा इधर से अलका हंदर से हाथ से कर देंगे अब यह देखे हमारी दोनों पेर रेडि होगी यह अब हमें जैसे हमारी यह इस जगह भी स्टिच की हुई है तो अब हमें क्या करना है अब हमें यहां से लेकर यहां तक लगभग डेड़ इंच तक हम इसको उपर योड़ से स्लाई करेंगे यह हम जरा से यहां से पहले हम अंदर डाल कर धागे को हम यहां से एक बार हम बान देंगे ताकि धागा हमारा बाहर ना आए फिर हम इसको उपर ही साइट से इस तरह से हम एक बार हम इस तरह से धागे को लेंगे दूसरी बार हम इस तरह से धागे को लेंगे जिस तरह हम लेस डालते हैं एक बार हमें इस साइट से और एक बार इस साइट से इसी तरह से हमें इसकी सलाई करनी है इस तरह जो हम सलाई करते हैं तो यह बिल्कुल इधर से जॉइंट इसका नहीं पता चलता है और आप जिस तरह आप चाहें आप अपने हिसाब से भी इसको सेल सकते हैं तो यह बस एक बार इस तरफ से जो यह चोटी बनी हुई है इसी चोटी के अंदर ही से इसको हम इस तरह निकालते जाएंगे यह लगभर हमें यहां यह वन टू थ्री और दिख रहा है यह हमें बस यहां तक बन करना है और बाकी पैर जाने का हिस्सा हमें यहां तक इसको ओपन रखना है यह देखिए हमारे सॉक्स रेडी हो गए आपको डिजाइन कैसे लगी जरूर बताईएगा आपके कमेंट से हमें भी और वीडियो बनाने के लिए प्रोथ साहन मिलता है थाइंक यू वाचिंग फार माई वीडियो